Hello friend, data structure and algorithm के कोर्स के प्लेलिस्ट में आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं AVL rotations. What is AVL rotation, AVL rotation क्या होते हैं और एक कितने तरह के होते हैं और एक किस तरह से rotations को परफॉर्म किया जाता है। तो इन सारी चीज़ों को देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर दिखेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। So let's start video. So friend, अगर बात करें AVL rotation की, AVL rotation क्या होता है, तो सबसे पहले we perform rotation in AVL tree only in case if balance factor is other than -1, 1 and 1। कि AVL tree rotation तभी परफॉर्म किया जाता है जब बैलेंस फैक्टर, किसी भी AVL tree का बैलेंस फैक्टर -1, 0 या 1 के अदर then हो तब। अगर बैलेंस फैक्टर -1 या 0 या 1 होता है तो AVL tree हमारी ऑलरेडी बैलेंस होती है, तो उसे हमें बैलेंस करने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन जब अदर देन होगा कोई अदर नंबर, जैसे बैलेंस फैक्टर 2 होगा, -2, 3 या फिर -3, 4 या -4, इस तरह से कोई इनफाइनाइट तक कोई भी बैलेंस फैक्टर हो, तब हम क्या करते हैं, AVL tree को रोटेशन परफॉर्म कराने की जरूरत होती है, क्योंकि तब हमारी जो भी AVL tree होती है वो अनबैलेंस होती है। तो अनबैलेंस को बैलेंस बनाने के लिए हम AVL rotation को परफॉर्म कराते हैं। अब बात आती है कि AVL rotation कितने तरह के होते हैं। तो अगर बात करें AVL rotation की, जो rotations हमारे होते हैं वो बेसिकली दो तरह के होते हैं। पहला रोटेशन हमारा होता है सिंगल रोटेशन और दूसरा रोटेशन हमारा होता है डबल रोटेशन। अब सिंगल रोटेशन को भी दो भागों में कैटेगराइज किया गया है। सिंगल रोटेशन हमारा क्या होता है, लेफ्ट रोटेशन और राइट रोटेशन। लेफ्ट रोटेशन को हम ll rotation के नाम से जानते हैं, जहां पे हम लेफ्ट साइड मूव करते हैं वहां पे लेफ्ट रोटेशन होता है, और जहां पे हम राइट साइड मूव करते हैं वहां पे राइट रोटेशन होता है। अगर बात करें डबल रोटेशन, इसको भी दो भागों में कैटेगराइज किया गया है, left right rotation and right left rotation. अब लेफ्ट राइट रोटेशन को LR rotation के नाम से जानते हैं, मतलब पहले एक बार लेफ्ट रोटेशन करेंगे फिर हम राइट रोटेशन करते हैं। लेकिन जो राइट लेफ्ट रोटेशन है उसमें पहले हम राइट साइड रोटेशन करते हैं और फिर लेफ्ट रोटेशन, तो उसको LR rotation के नाम से, इसको RL rotation के नाम से जानते हैं। तो आइए एक एक के बारे में डीपली में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात करें ll rotation के, ll rotation क्या होता है और किस तरह से परफॉर्म करता है। तो सबसे पहले बैलेंस फैक्टर फाइंड आउट करने के हमारे पास एक फॉर्मूला है जो हमने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था। I hope कि आपको ये फॉर्मूला याद होगा। Balance factor is equal to height of left subtree minus height of right subtree, height of left subtree minus height of right subtree. तो जो भी हमारा बैलेंस फैक्टर है वो फाइंड आउट हो जाता है। अब किसी भी ट्री में कोई भी ट्री है या फिर रूट नोड है, उसके लेफ्ट में अगर राइट साइड में कोई इंसर्ट, अगर किसी राइट साइड के सब ट्री, किसी भी नोड के राइट साइड सब ट्री में राइट साइड फिर कोई सब ट्री इंसर्ट होती है तो वहां पे ll rotation perform होता है। ll rotation का मतलब है कि जहां लेफ्ट साइड हम मूव कर रहे हो, जैसे कि यहां पे हमने इंसर्ट किया है 1 2 3, तो 1 2 3 हमने परफॉर्म किया तो 1 2 3 जो बीएसटी के रूल से फिलअप होते हैं एलिमेंट्स। बीएसटी का रूल हमारा क्या कहता है कि जो भी रूट नोड होती है अगर उससे छोटा एलिमेंट है तो लेफ्ट साइड इंसर्ट होगा, अगर बड़ा है तो राइट साइड इंसर्ट होगा। तो यहाँ 1 से बड़ा 2 है, 2 तो राइट साइड में होगा, फिर 2 से बड़ा 3 है तो 3 भी उसके राइट साइड में। तो इस तरह से एलिमेंट हमने इंसर्ट कर लिए। अब ये इंसर्ट करने के बाद हम क्या करते हैं, बैलेंस फैक्टर फाइंड आउट करते हैं AVL tree में। तो जब बैलेंस फैक्टर हमने 3 का निकाला तो 1 है। अब यहाँ पे -1 कैसे आया, अगर यहाँ पे 0 है, यहाँ पे कोई वो नहीं है तो 0 - 1 तो -1 होगा। अब यहाँ पे इधर कोई जो भी लेफ्ट सब ट्री है उसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है, कोई भी सब ट्री नहीं है, तो लेफ्ट सब ट्री 0 अब -1 2, 2 को माइनस करेंगे तो -2, यानी बैलेंस फैक्टर -2। अब हम जानते थे कि रोटेशन कब परफॉर्म करते हैं, जब कोई भी अदर नंबर -1, 0 या 1 के अलावा कोई भी बैलेंस फैक्टर हो तो उसको हमें बैलेंस करने की जरूरत होती है। तब यहाँ पे हम बैलेंस करने के लिए to make balance we use to LL rotation which move the node is the position to left. अब नोड को क्या करते हैं, हम लेफ्ट साइड मूव करते हैं, तो जहां पे 2 है वहां पे 3, यानी ये लेफ्ट रोटेशन हो गया, ये लेफ्ट रोटेशन, और जहां 2 है वहां पे 3 आ गया, अब 2 1 के स्थान पे आ जाएगा, 1 क्या आ जाएगा, लेफ्ट साइड आ जाएगा। तो यहाँ पे ll rotation perform हो गया। तो जो आफ्टर ll rotation के बाद जो भी ट्री बैलेंस हुई कुछ इस तरह से क्रिएट हुई, यानी 2 हो गया। अब ये बीएसटी के प्रॉपर्टीज को भी फॉलो कर रही है, जैसे बीच में अगर हमने 2 इंसर्ट किया, 2 से 1 छोटा है लेफ्ट में है ठीक है, और 3 बड़ा है राइट में होगा, यानी बीएसटी के प्रॉपर्टीज को भी ये फॉलो कर रहा है, क्योंकि AVL tree में रोटेशन हमें परफॉर्म कराने होते हैं। बाकी मतलब है जो भी बाइनरी ट्री, जो भी ट्री होती है उसकी हाइट को बैलेंस करना होता है। अभी हमारी ये ट्री क्या थी, 0 1 2, 2 हाइट की, 2 हाइट का AVL tree था, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया कि 1 0 1 हाइट का AVL tree create होगा, तो इसकी हाइट छोटी हो गई, जिससे हम किसी भी एलिमेंट को आसानी से सर्च कर सकते हैं। आगे अगर हम बात करें आरआर रोटेशन की, तो RR rotation like same उसी तरह परफॉर्म होता है। फॉर्मूला आपको पता ही है कि balance factor is equal to height of left subtree minus height of right subtree. अब इसमें क्या होता है कि कोई भी एलिमेंट जब लेफ्ट सबट्री के लेफ्ट में इंसर्ट होता है तो वहां पे आरआर रोटेशन का यूज किया जाता है। आरआर रोटेशन का यूज करने का मतलब है यहाँ पे हमने क्या किया कि हमको एलिमेंट इंसर्ट करने हैं क्या, 3 2 1, 3 2 1 हमको इंसर्ट करना है, 3 से छोटा 1 है, 3 से छोटा 2 और 2 से छोटा 1 है, तो हमने राइट साइड में इंसर्ट कर दिया। अब इसमें क्या कर रहे हैं कि जो भी ये परफॉर्म हो रहा है, क्या हो रहा है कि हमारा राइट साइड परफॉर्म हो रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, राइट रोटेशन, क्योंकि 1 के स्थान पे जो 1 है 2 के प्लेस पे आ जाएगा और 2 3 के प्लेस पे और 3 के आ जाएगा राइट साइड में, कुछ इस जगह आ जाएगा। To make balance we use RR rotation which moves nodes one position to right. ये अपनी पोजीशन को चेंज करके राइट साइड लेके आता है। After RR rotation tree is the balance. तो RR rotation के बाद जो ट्री है हमारी कुछ इस तरह से क्रिएट हो जाती है और इसकी हाइट भी मेंटेन हो जाती है। जब बैलेंस फैक्टर किसी भी AVL tree का बैलेंस फैक्टर -0, 0, -1 या 1 होता है तो बैलेंस ट्री, जो भी AVL tree हमारी पूरी तरह से बैलेंस होती है, मतलब यह है साफ कि अब उसकी हाइट उससे ज़्यादा छोटी नहीं हो सकती। हाँ, अगर उसकी जो भी उसका rotations है, मतलब अगर बैलेंस फैक्टर -2 -3 है तो मतलब जो भी हमारी AVL tree है वो अभी इससे ज़्यादा छोटी और हो सकती है। तो after RR rotation tree is balance. जब RR rotation perform कराया हमने तो ट्री क्या हो गई 0। अब जैसे इसका बैलेंस फैक्टर फाइंड आउट करने के लिए बात करें तो जैसे यहाँ पे क्या है कि लेफ्ट सब ट्री 0 और राइट सब ट्री 0, तो भैया 0 में से 0 जाएगा 0 ही बचेगा। तो यहाँ 3 में भी उसी तरह होगा, 0 इधर भी है इधर 0 भी, तो 0 में से जाएगा 0 बचेगा। अब देखो 2 है तो 2 का बैलेंस फैक्टर कितना होगा, 1 -1, 1 में से 1 जाएगा 0, तो भैया 2 का भी 0 आएगा। आगे अगर हम बात करें LR rotation, यानी जिसको हम लेफ्ट राइट रोटेशन के नाम से भी जानते हैं। अब अगर लेफ्ट राइट रोटेशन की बात करें जहां पे दोनों रोटेशन को परफॉर्म कराया जाता है, formula balance factor is equal to height of left sub tree minus height of right sub tree. ये I hope कि आपको याद हो ही गया होगा। अब जैसे क्या होता है कि जब कोई एलिमेंट जो भी रूट नोड के अगर कोई भी एलिमेंट लेफ्ट साइड में इंसर्ट है, अब उसके राइट में कोई एलिमेंट इंसर्ट हो जाता है तो वहां पे LR rotation को परफॉर्म कराते हैं। जरूरी नहीं है कि इसी तरह से रोटेशन परफॉर्म कराने थे, जहां पे हम जब हम क्या करते हैं बहुत बड़ी ट्री क्रिएट करते हैं तो वहां पे जिस रूट के ऊपर बैलेंस फैक्टर 2 या +2, 3, 4 ऐसे आ जाएगा उसी को हम बैलेंस करते हैं। जिसका 0 या 1 -1 होगा उसको हम बैलेंस नहीं करते हैं। तो अब जैसे क्या हो गया कि यहाँ पे हमने 3 किया, 3 से छोटा क्या होता है 1 होता है, ऑफकोर्स 1 होता है। अब 1 से बड़ा 2 होता है तो 2 क्या होगा राइट साइड में आएगा, क्योंकि ये इसको हमें BST की प्रॉपर्टीज को भी फॉलो करवाना है। अब LL rotation, सबसे पहले जो LR rotation होता है LL rotation plus RR rotation से मिलके, यानी left rotation plus R rotation से मिलके बना होता है। तो सबसे पहले हम LL rotation को परफॉर्म कराएंगे, उसके बाद RR rotation को परफॉर्म कराएंगे। तो जब हम LL rotation को परफॉर्म कराते हैं, जैसे इसका बैलेंस फैक्टर 0 है, इसका -2, यानी यहां तक तो बैलेंस है हमारी ट्री, लेकिन यहाँ पे 2 आ गया तो बैलेंस नहीं है, तो इसको बैलेंस करने की हमें जरूरत है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, RR rotation लगाएं, यानी 2 को 1 के पास भेज देना है और 1 को एक नए लेफ्ट साइड में रूट नोड क्रिएट करके उसमें इंसर्ट कर दे रहा है। तो लाइक एस कुछ इस तरह से, यानी 3 2 1। अब यहाँ पे हम RR rotation को परफॉर्म कराएंगे तो RR rotation को परफॉर्म कराने के बाद जो भी हमारी ट्री है कुछ इस तरह से क्रिएट हो जाएगी। इस प्रकार हम LR rotation को परफॉर्म करा के अपने AVL tree को बैलेंस कर लेते हैं और बैलेंस फैक्टर को आसानी से फाइंड आउट कर लेते हैं। आगे अगर हम बात करें LR rotation यानी left right rotation. Left right rotation में क्या होता है कि अगर कोई भी एलिमेंट राइट के लेफ्ट में इंसर्ट हो, जैसे कि कोई भी रूट नोड हो उसमें कोई भी जब रूट नोड, कोई भी नोड जब लेफ्ट राइट सब ट्री के लेफ्ट में इंसर्ट होती है तो वहां पे LR rotation को परफॉर्म कराया जाता है। अब LR rotation perform कराने के लिए फॉर्मूला तो आपको पता ही है कि बैलेंस फैक्टर हमें फाइंड आउट करना, सबसे पहले हर एक नोड का हमें बैलेंस फैक्टर, और जहां पे बैलेंस फैक्टर -1, 1 या फिर 0 के अदर कोई अलग नंबर हो वहां पे हम क्या करेंगे कि अपने ट्री में rotations का यूज कर लेंगे। तो रोटेशन का यूज करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे जैसे हमने 1 को इंसर्ट किया, फिर 3 को इंसर्ट किया, फिर 2 को, तो 1 से बड़ा 3 है, 3 से छोटा 2 है। चलो भैया आगे आगे। अब सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, हम RR rotation लगाएंगे क्योंकि इसको एक फॉर्म में हमें बनाना है। तो RR जो LR rotation होता है वो RR rotation यानी right rotation plus left rotation से मिलके बना होता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, RR rotation को जब परफॉर्म कराएंगे तो 2 के जो 3 है वहां पे 2 चला जाएगा और 3 एक नई नोड को राइट साइड में क्रिएट कर लेगा। तो आफ्टर RR rotation है, RR rotation यानी राइट रोटेशन परफॉर्म कराने के बाद कुछ ट्री हमारी इस प्रकार से क्रिएट होती है, यानी राइट साइड में सारे एलिमेंट इंसर्ट हो गए। तो राइट साइड में एलिमेंट इंसर्ट हो गए तो वहां पे हम क्या करेंगे, लेफ्ट रोटेशन का यूज करेंगे। जब लेफ्ट रोटेशन का यूज करते हैं तो यहाँ पे कुछ एलिमेंट जो भी ट्री हमारी कुछ इस तरह प्रकार से क्रिएट हो जाती है। बैलेंस फैक्टर तो हम फाइंड आउट कर ही लेंगे। I hope आप जान गए होंगे जो भी ट्री है लेफ्ट सब ट्री की जो भी हाइट होती है उसमें से माइनस कर देते हैं राइट साइड की हाइट को, तो हमारा बैलेंस फैक्टर फाइंड आउट हो जाता है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा AVL rotation क्या होता है, rotations कितने तरह के होते हैं और किस प्रकार से परफॉर्म होते हैं। तो अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching the video. Thank you, bye bye guys.